We are going to start chapter number 57 motor physiology. इसमें हम लोगों ने सेरिबेलम और बेजल गैंग्लिया का पढ़ना है। सेरिबेलम जो हमारे पास होता है ना, silent area of the brain होता है कि कोई भी इलेक्ट्रिकल स्टिमुलेशन या कोई भी एक्साइटेशन होती है सेरिबेलम की, तो ये हमारे पास कॉन्शियस सेंसेशंस, मतलब कोई सेंसेशंस वगैरह का खास कंट्रोल नहीं है, इसमें मोटर एक्टिविटीज़ होती हैं, मस्कुलर एक्टिविटीज़ को कंट्रोल करता है, जैसे रनिंग, टाइपिंग, प्लेइंग, टॉकिंग वगैरह। इसमें क्या होता है कि अगर हमारे पास सेरिबेलम लॉस हो गया है, ये नहीं है, ये कोई डैमेज हो गया है, तो मसल्स की पैरालिसिस नहीं होगी, ये उनको कंट्रोल कर रहा है सिर्फ कि कोऑर्डिनेशन नहीं होगी उनकी, ठीक है। सिक्वेंशियल मोटर एक्टिविटीज़ को कंट्रोल करता है, रिसीव करता है सेंसरी इन्फॉर्मेशन को पेरिफेरल पार्ट से, और सेरिब्रल कॉर्टेक्स को हेल्प करता है सिक्वेंशियल मूवमेंट्स को रोल प्ले करने में। अब हमारे पास होता है कि जो सेरिबेलम है ना, ये हमारे पास मीटनसेफलॉन मतलब हाइंड ब्रेन से डिराइव होता है, पोस्टीरियर टू द पॉन्स पड़ा होता है। In between the pons and the cerebellum there is the fourth ventricle. अभी हमारे पास cerebellum is divided by the two fissures into the three lobes, one is the anterior lobe, posterior lobe and the flocculonodular lobe. अब फ्लोक्यूलोनोड्यूलर इक्विलिब्रियम वगैरह में यूज़ होता है। अब इसको आगे हम लोग देखें ना, फंक्शनल डिवीजन इसकी कैसे है। जस्ट लाइक अगर हम ये बनाएं कि हमारे पास बीच में वर्मिक्स है, एक मिनट, बहुत ही बुरी डायग्राम बनी है बट इट्स ओके। इसकी पार्टीशन कर दिया। ये बीच वाला क्या है, हमने वर्मिक्स बना दिया, ये हमारे पास बन गया इंटरमीडिएट जोन, और ये हमारे पास आ गया लेटरल जोन, ठीक है। और नीचे हमारे पास आ जाता है फ्लोक्यूलोनोड्यूलर लोब। ये ऊपर वाले एंटीरियर और पोस्टीरियर की हमने क्लासिफिकेशन की है, ठीक है। एंटीरियर और पोस्टीरियर लोब और एक फ्लोक्यूलोनोड्यूलर लोब था, ये फ्लोक्यूलोनोड्यूलर लोब आ गया। ये हमारे पास बीच में वर्मिक्स आ गया, इंटरमीडिएट जोन, लेटरल जोन। अब हम लोग देखते हैं कि वर्मिक्स ये तीनों चीज़ें किस किस चीज़ को कंट्रोल कर रही हैं, इनमें क्या क्या आते हैं। वर्मिक्स में हमारे पास आता है एक्सियल मस्कुलेचर्स आते हैं। अब एक्सियल में हमारे पास क्या क्या आएगा, नेक आएगा, शोल्डर, ट्रंक, पेल्विस, हिप्स, ठीक है। इसमें हमारे पास ये ये पार्ट्स आ गए। अब हम लोग देखते हैं इंटरमीडिएट जोन में हमारे पास क्या क्या आएगा। इंटरमीडिएट जोन जो है ना हमारे पास, ये कंट्रोल करता है डिस्टल पार्ट ऑफ लिम्स को, डिस्टल पार्ट्स ऑफ लिम्स, ठीक है। और जो है लेटरल जोन, ये क्या करता है कि हमारे पास ऊपर जाके ज्वाइन करता है सेरिब्रल कॉर्टेक्स के साथ और सारी की सारी तकरीबन मोटर मूवमेंट्स को, सिक्वेंशियल मोटर मूवमेंट्स को कंट्रोल करता है, ओवरऑल मोटर मूवमेंट्स। ओके, ये हमने ये कर लिया यहाँ से, ये हमने यहाँ से पीछे से अब तक यहाँ पे पढ़ लिया कि इन्होंने कैसे डिवाइड किया। ये तीनों इसके पार्ट्स पढ़ लिए कि कौन कौन सा मोटर एक्टिविटीज़ वगैरह इसके कौन से फंक्शन परफॉर्म करवाते हैं तीनों पार्ट्स। अब हम लोग आएंगे न्यूरोनल सर्किट्स पे, कौन से एफरेंट्स और ईफरेंट फाइबर्स जो हमारे पास आते हैं उसके पास, सेरिबेलम के पास। सबसे पहला हमारे पास एफरेंट्स आएंगे जो ब्रेन के, मतलब ब्रेन से होते हैं, पार्ट्स ऑफ ब्रेन के, ठीक है। उसमें हमारे पास सबसे पहले आएगा कॉर्टिको पोंटो सेरिबेलर पाथवे। ये भी हमारे पास ओरिजिनेट होता है सेरिब्रल कॉर्टेक्स से या तो सोमैटोसेंसरी कॉर्टेक्स से। सेरिब्रल कॉर्टेक्स लिखते हैं तो कॉर्टिको लिखा हुआ है ना, तो सेरिब्रल कॉर्टेक्स यहाँ से हमें पता लग गया।
ठीक है। और ये हमारे पास पोंटो है ना, तो मतलब पॉन से या पोंटो सेरिबेलर न्यूक्लियस से पास करता हुआ जाएगा और जाना कहाँ पे, ज़ाहिर है एफरेंट्स है तो सेरिबेलम में जाएगा ना। तो सेरिबेलम के तीन पार्ट्स पढ़े हैं हमने, वर्मिक्स, इंटरमीडिएट और लेटरल। अब इसने कहाँ जाके टर्मिनेट करना है, लेटरल पे। अब जो चीज़ें हैं ये याद रखनी है, बाकी इसमें कोई रट्टा नहीं है क्योंकि नाम से पता लग रहा है सेरिबेलर कॉर्टेक्स से होता हुआ पॉन्टाइन न्यूक्लियस से पास करता है, इसने सेरिबेलम के लेटरल जोन में चले जाना है, ठीक है। ओलिवो सेरिबेलर ट्रैक्ट, ओलिवो मतलब हमारे पास आता है इंफीरियर ओलिवरी न्यूक्लियस, ये हमारे पास इधर पॉन से होता हुआ, मतलब पॉन से फिर ये जाता है सेरिबेलम के कौन से पार्ट्स में, all the parts of cerebellum, ठीक है, ऑल पार्ट्स ऑफ सेरिबेलम में चला जाता है। नाम सबसे पहला हमारे पास कहाँ गया, कोटो पोंटो सेरिबेलर था, लेटरल जोन में चला गया, ये सब पार्ट्स ऑफ द सेरिबेलम में चला गया। अब ये देखें वेस्टिबुलर, वेस्टिबुलो सेरिबेलर है, तो वेस्टिब्यूल मतलब वेस्टिबुलर अपरेटस से ओरिजिनेट हुआ, वेस्टिब्युलर नर्व होती है ना, न्यूक्लियर वो होती है, हाँ न्यूक्लियर होता है ये सी एट क्रेनियल नर्व, उधर से गुजर के ये वेस्टिब्युलर न्यूक्लियाई से पास करके अब ये किस जोन में जाएगी, ये हमने पढ़ा था ना वर्मिक्स, इंटरमीडिएट और लेटरल, ये फ्लोको नोड्यूलर लोब में जाएगा, ठीक है, फ्लोको नोड्यूलर लोब में। ये लेटरल जोन में गया, ये all the parts of the cerebellum में गया, ये फ्लोकोनोड्यूलर लोब में गया। रेटिकुलो सेरिबेलर, रेटिकुलो सेरिबेलर जो है ना, ये हमारे पास डिफरेंट पार्ट्स ऑफ द, ये रेटिकुलर मतलब रेटिकुलर फॉर्मेशन कहाँ पे होती है, ब्रेन स्टेम में होती है, तो जाहिर है ये या तो रेटिकुलर फॉर्मेशन और या तो different parts of the brain stem से होता हुआ ब्रेन स्टेम ये जाएगी वर्मिस पे, यहाँ पे जाके टर्मिनेट हो जाएगी। Lateral zone, all the parts of the cerebellum, flocculonodular lobe, vermis. ये हमारे पास थे एफरेंट्स जो ब्रेन मतलब brain, other parts of the brain वगैरह से या ब्रेन स्टेम से थे हमारे पास। अब हमने वो एफरेंट्स पढ़ने हैं जो हमारे पास पेरिफेरी से आते हैं। इसमें हमारे पास होते हैं spino cerebellar tract, spino cerebellar tract. अब कौन कौन सा स्पाइनो सेरिबेलर होता है, एंटीरियर और पोस्टीरियर, ठीक है। अब हम लोग इसको डायग्राम से देखते हैं। अब हमारे पास देखें, एक हमारे पास है एंटीरियर स्पाइनो सेरिबेलर ट्रैक्ट मतलब वेंट्रल, और दूसरा है हमारे पास कहाँ गया, आ, दूसरा हमारे पास डॉर्सल स्पाइनो सेरिबेलर ट्रैक्ट। अब अगर हम लोग देखें कि हमारे पास जो डॉर्सल वाला है ना, डॉर्सल स्पाइनो सेरिबेलर ट्रैक्ट, ये कौन से उधर से पेडंकल से पास कर कर आ रहा है, ये हमारे पास गुजरता हुआ आ रहा है through the inferior cerebellar peduncle से, फिर ये हमारे पास आ जाता है उसमें एंटर हुआ सेरिबेलम में, उस वर्मिक्स में आके टर्मिनेट कर गया और इंटरमीडिएट जोन में। इसने कहाँ कहाँ पे टर्मिनेट करना है, वर्मिक्स और इंटरमीडिएट जोन में। ये हम पढ़े हैं डॉर्सल ने। अब वेंट्रल वाला किस पेडंकल्स के थ्रू आ रहा है, सुपीरियर सेरिबेलर पेडंकल्स के थ्रू आ रहा है, और ये both sides of the cerebellum में टर्मिनेट कर जाता है। इसमें हमने सिर्फ इतनी बातें पढ़नी है।
ये देखिए डॉर्सल है, enter the cerebellum through inferior cerebellum peduncle terminate हो जाता है वर्मिक्स में, इंटरमीडिएट जोन में। वेंट्रल जो मतलब जो एंटीरियर वाला था सुपीरियर सेरिबेलम पेडंकल के थ्रू पास करता है और बोथ साइड्स ऑफ द इसमें टर्मिनेट हो जाता है, ठीक है। और इसमें हमारे पास जोन्स है ना, अब हमने ये याद रखना है जो डॉर्सल स्पाइनो सेरिबेलर है इसमें हमारे पास सोमेटिक रिसेप्टर्स हैं और वेंट्रल वाले में पेरिफेरल रिसेप्टर्स हैं। बस इतनी बात याद रखनी है और बस इसकी वेलोसिटी याद रख लेनी है कि जो सुपीरियर स्पाइनो सेरिबेलर ट्रैक्ट है ना किस वेलोसिटी में अपने इम्पल्सेस पास करता है, 120 मीटर पर सेकेंड। बस अब हमने पढ़नी है efferents of the cerebellum. Efferents में हमारे पास आ जाते हैं कि देखें हमारे पास है, ये हमने बनाया था वर्मिक्स, ये इंटरमीडिएट बना लेते हैं और ये हमारे पास आ जाता है लेटरल, ठीक है। वर्मिक्स में अब हमारे पास कौन सा न्यूक्लियाई यहाँ पे आएगा, fastigial nucleus, fastigial nucleus. Intermediate zone में हमारे पास आएगा इंटरपोस्ट और इधर लेटरल में हमारे पास आ जाएगा डेंटेट न्यूक्लियस। इनको सुपरफिशियल अच्छे से बस रीड कर लेना है कि जो हमारे पास पहला वाला हमने पढ़ा कि मिड लाइन मतलब वर्मिक्स से कौन सा हमने पढ़ा था, फेस्टिजियल न्यूक्लियस, वो वहाँ से पास करता हुआ पोंटाइन न्यूक्लियस ऑफ द इधर चला जाता है ब्रेन स्टेम में, और इसका फंक्शन क्या होगा, इक्विलिब्रियम मेंटेन करता है, ठीक है। दूसरा हमारे पास था जो इंटरमीडिएट जोन से जाता था वो हमारे पास था इंटरपोज न्यूक्लियस, ये यहाँ से पास करता हुआ इंटरपोज न्यूक्लियस से जाएगा, इंटरपोज न्यूक्लियस से ventro anterior nucleus of thalamus में, थैलेमस से सेरिब्रल कॉर्टेक्स, सेरिब्रल कॉर्टेक्स से हमारे पास mid line of the thalamus में चला जाता है, उधर से बेजल गैंग्लियन में, फिर रेड न्यूक्लियस में, फिर हमारे पास ये टर्मिनेट कर जाता है। और ये क्या फंक्शन परफॉर्म करवाता है, एगोनिस्ट और एंटागोनिस्ट मसल्स और कोऑर्डिनेट कर देता है मसल्स की मूवमेंट को, जो कि हमारे पास एंटागोनिस्ट और एगोनिस्ट मसल्स थे। तीसरा हमारे पास आ जाता है जो लेटरल जोन में थे, वो हमारे पास थे डेंटेट न्यूक्लियस। वो डेंटेट न्यूक्लियस से पास करके ventro anterior nucleus of thalamus में चले जाते हैं, उधर से सेरिब्रल कॉर्टेक्स में चले जाते हैं। ये हमारे पास सिक्वेंशियल मोटर एक्टिविटीज़ परफॉर्म करवाते हैं। नेक्स्ट है हमारे पास functional unit of the cerebral cortex. इसमें हमारे पास Purkinje and the deep nuclear cells हैं। अब हम लोगों ने सबसे पहले सेरिब्रल कॉर्टेक्स की लेयर करनी है। एक हमारे पास है यहाँ पे मोलेकुलर लेयर, फिर हमारे पास आ जाती है परकंजी लेयर, अब हमारे पास आ जाती है ग्रेनुलर लेयर, ग्रेनुलर लेयर। उससे नीचे हमारे पास आ जाएगा डीप न्यूक्लियर, ठीक है। यहाँ पे हमने डीप न्यूक्लियर जहाँ पे लिखा हुआ है तो यहाँ पे हम एक डीप न्यूक्लियर प्लेस कर देते हैं, एक मोटा सा न्यूक्लियर बना देते हैं। जहाँ पर कंजे है तो वहाँ पे परकंजे का एक न्यूक्लियस बना देते हैं और मोलेकुलर लेयर को थोड़ा इस तरह इस तरह करके बना देते हैं, थोड़ा सिर्फ फील करवाने के लिए कि ये हमारे पास आ गई है मोलेकुलर लेयर।
ठीक है, अब हमारे पास देखो क्या होता है कि सबसे पहले हमारे पास होंगे, इसमें एक्साइटेटरी भी होते हैं और इनहिबिटरी भी होते हैं। ठीक है, इनहिबिटरी सबसे पहले हम देखते हैं हमारे पास two types of the fibres होते हैं, एक क्लाइंबिंग फाइबर्स हैं, एक मोसी फाइबर्स हैं। ये हमारे पास हैं दोनों एक्साइटेटरी। अब क्या आ रहा है कि क्लाइंबिंग फाइबर्स हमारे पास आ रहे हैं inferior olivary nucleus of the medulla से। ठीक है, ये हमारे पास क्लाइंबिंग फाइबर्स हैं। इसने अपनी कुछ एक्साइटेटरी ब्रांचेस, ये जा तो अपवर्ड मूव कर रही है पर इस अपनी कुछ एक्साइटेटरी ब्रांचेस देती हैं इसको डीप न्यूक्लियाई को, पॉजिटिव दे दिया मतलब एक्साइटेटरी है। फिर अपवर्ड मूव करते हैं, अपवर्ड मूव करते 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 ये ये हमारे पास जो परकंजे पड़ा हुआ था ना, इसके कुछ डेंड्राइट्स और इसकी बॉडीज़ वगैरह ये सोमा इस तरह करके मोलेकुलर लेयर में जा रही होती हैं। ठीक है, एक हमने यहाँ से ये बात बता दी। जो क्लाइंबिंग फाइबर्स थे ना, ये मूव करते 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 मोलेकुलर उधर सॉरी हाँ मोलेकुलर लेयर में जाके साइनैप्स कर जाती हैं। किसके साथ साइनैप्स किए हैं? इसकी डेंड्राइट्स के साथ। किसकी? परकंजी लेयर की डेंड्राइट्स और इसकी बॉडी के साथ जाके साइनैप्स कर लेते हैं। और ये थ्री हंड्रेड साइनैप्सिस कह लो होती हैं, थ्री हंड्रेड साइनैप्सिस। ठीक है, एक climbing fibre five to ten Purkinje fibres को एक्साइट कर सकता है। One climbing fibres can excite five to ten Purkinje fibres. ठीक है, नोट। अब ये हमारे पास है क्लाइंबिंग। अब हमारे पास आएंगे मोसी फाइबर्स। इधर से मोसी फाइबर्स आए, इसने आके कुछ अपनी इन वो दिए excitatory to the deep nuclei को, और जाके यहाँ पे ग्रेनुलर लेयर में जाके इसके सेल्स के साथ साइनैप्स कर लिया, ग्रेनुलर सेल्स के साथ जाके साइनैप्स कर लिया। अब ये हमारे पास कितने हंड्रेड टू थाउजेंड साइनैप्स थे। ठीक है, हंड्रेड टू थाउजेंड साइनैप्स थे ग्रेनुलर लेयर के साथ, और इसके कितने थे? Three hundred synapses with the body, हाँ body and the dendrites of Purkinje cells. यहाँ जाके भी इसने साइनैप्स किया ना ग्रेनुलर लेयर में, तो ये ग्रेनुलर सेल्स के साथ साइनैप्स किया ना, तो ग्रेनुलर सेल्स अपने कुछ डेंड्राइट्स या एक्सॉन्स उनसे है ना, ये ऊपर को भेजता है परकंजी लेयर्स में। ये बहुत छोटे से होते हैं, मतलब कह लो कि वन मिलीमीटर इन डायामीटर होते हैं। ये अपने कुछ डेंड्राइट्स ऊपर भेजते हैं इधर, और ये क्या करते हैं वहाँ जाके मल्टीपल डिवाइड हो जाते हैं, मल्टीपल डिविजन्स में लेटरली, और जाके ये देखो कह लो कि डिवाइड होते जा रहे हैं, होते जा रहे हैं, होते जा रहे हैं, और परकंजे के साथ जाके साइनैप्स कर गए हैं। ठीक है, अब ये एक क्लाइंबिंग फाइबर चाहिए था to excite five to ten Purkinje fibres को, फाइव टू टेन परकंजे फाइबर्स को सिर्फ एक क्लाइंबिंग फाइबर चाहिए था। और ये मॉसी फाइबर्स जो थे five hundred to thousand mossy fibres required for one to excite one Purkinje fibre.
वन परकंजे फाइबर, ठीक है। 500 टू 1000 परकंजे फाइबर, मॉसी फाइबर्स चाहिए एक परकंजे को एक्साइट करने के लिए, और ये एक ही क्लाइंबिंग फाइबर था जो 5 से 6 परकंजे को एक्साइट कर सकता था। अभी जब इसने जाके किया तो इसका potential, spike potential, action potential कैसे बनेगा कि सबसे पहले ये स्ट्रॉन्ग स्पाइक इसने दी, फिर आहिस्ता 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 इसकी स्पाइक जो है ना वो कम होती गई, कम होती गई। तो हमारे पास जो स्पाइक पोटेंशियल बना, it's a complex spike potential, complex spike बना, ठीक है। और ये मोसी फाइबर्स का जो स्पाइक बनता है ना वो बहुत, क्योंकि इसका कनेक्शन ही ऊपर जाके वीक है, इसका इतना स्ट्रॉन्ग कनेक्शन था स्पाइक इसके साथ कि इतने ज़्यादा परकंजे को एक्साइट कर सकता था, पर इसका तो कनेक्शन ही बहुत वीक है परकंजे के साथ कि इतने ज़्यादा एक्शन पोटेंशियल रिक्वायर होता है सिर्फ एक परकंजे को एक्साइट करने के लिए। बेशक एक्साइट तो कर रहा है पर इतने ज़्यादा एक्साइट हो रहा होता है। तो इसमें जो होता है ना हमारे पास much weaker duration of spike होती हैं, तो इसकी वजह से इसे सिंपल स्पाइक कहते हैं। अब क्या हुआ, इसको ये जो सा था डीप न्यूक्लियाई, इसने आगे जाके अपना मसल्स पे वर्क करना था ना, अपना आउटपुट देता है। अब ये दोनों ने तो अपना एक्साइटेटरी दे दिए सिग्नल्स, ये तो नहीं है कि ये जा ही जा रहे हैं, एक्साइट होते जा रहे हैं, होते जा रहे हैं, ये एक्स्ट्रा एक्साइट होता जाएगा, होता जाएगा, मसल्स को एक्स्ट्रा आउटपुट देता जाएगा और मसल्स ओवर एक्साइट हो जाएंगे, ऐसा नहीं होता। परकंजे सेल क्या करता है, अपना इनहिबिटरी इसे देता है, ये inhibitory to overcome the over excitation, इस वजह से हमारे पास बैलेंस करने के लिए परकंजी इसको इनहिबिटरी इनपुट देता है। That is the functional unit of the cerebral cortex. ये पूरा का पूरा मैंने यहाँ से पढ़ा दिया। ये देखें, सबसे पहले हमारे पास मोलेकुलर लेयर थी, Purkinje layer, granular layer, deep nuclear. Deep nuclear था क्लाइंबिंग फाइबर, इसे कुछ अपने फाइबर्स देते हैं एक्साइटेटरी, और ये ऊपर जाते हैं क्लाइंबिंग फाइबर्स और परकंजी के डेंड्राइट और उसकी बॉडी के साथ इन्होंने साइनेप्स के 300 साइनेप्सिस थे और 1 Purkinje fibres is required for 5 to 10 Purkinje fibres के एक्साइटेशन के लिए। और हमारे पास ये मॉसी फाइबर्स आए, इन्होंने पहले इसको भी दिए फाइबर्स, फिर ग्रेन्यूल सेल्स के साथ जाके इन्होंने साइनेप्स किया, उसके कुछ डेंड्राइट्स ग्रेन्यूल सेल्स के ऊपर गए, वो साइड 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 पे होते गए और इसके साथ जाके साइनेप्स किए। Five hundred to thousand mossy fibers are required to excite the one Purkinje cell. इसका सिंपल स्पाइक है, इसका कम्प्लेक्स स्पाइक है। अब इसमें एक एक्स्ट्रा बात ये हमने पढ़ ली है, इसमें भी कुछ नहीं है, इसमें भी कुछ नहीं है, सारा का सारा वही है कि ये देखो हमारे पास excitation followed by the inhibition के मतलब अगर एक्साइटेशन हो रही थी ना तो साथ ही इनहिबिशन भी होगी to overcome the, to stop the muscle movement from over shooting, कि जो आउटपुट दे रहा है उससे ओवर शूटिंग ना हो। बस अदर इनहिबिटरी सेल्स कौन से होते हैं, एक बास्केट सेल्स होते हैं और एक स्टीलेट सेल्स होते हैं जो हमारे पास मोलेकुलर लेयर में पड़े होते हैं। ये हमारे पास इनहिबिटरी सेल्स होते हैं और ये लेटरल इनहिबिशन करते हैं परकंजे सेल्स की, ठीक है। ये परकंजे सेल्स की लेटरल इनहिबिशन करते हैं जिसकी वजह से ये शार्पन करता है और मतलब और neuronal circuits of nervous system को शार्पन कर देता है। That's it.
ये है हमारे पास टर्न ऑफ और टर्न ऑन मैकेनिज्म। इसमें हमारे पास क्या होता है कि जब मूवमेंट होनी होती है ना, मतलब समझो कि जब हमने चलना है तो हमारे क्या होता है, एगोनिस्ट मसल ऑन है और एंटागोनिस्ट ऑफ है। जब हमने रुकना होता है, मस मूवमेंट को स्टॉप करना हो तो एगोनिस्ट ऑफ हो जाएगा, एंटागोनिस्ट ऑन हो जाएगा। सिंपली इस पूरे पैराग्राफ में ये लिखा हुआ है, हमें आगे से पूरा ही रट्टा मारने की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ इतनी सी बात इसकी याद कर लें, इट्स मोर देन इनफ। फिर हमारे पास आ जाता है function of the cerebellum in overall control movement. ये तो रट्टा मारना पड़ेगा, याद करना पड़ेगा। वेस्टिबुलो वेस्टिबुलो सेरिबेलम, स्पाइनो सेरिबेलम और सेरिब्रो सेरिबेलम। वेस्टिबुलो ब्यूलो सेरिबेलम कंट्रोल करता है इक्विलिब्रियम को और postural attitudes of the body को, और हमारे पास स्पाइनो सेरिब्रल सेरिबेलम कंट्रोल करता है coordinate reciprocal contraction of agonist और एंटागोनिस्ट मसल्स को, और comparator and the damping function करता है। और ये जो हमारे पास है ना सेरिब्रो सेरिबेलम, ये हमारे पास क्या करता है, हेल्पिंग करता है coordinate sequential activities by the cerebral cortex.